नवरात्रि के चौथे दिन कुष्मांडा माँ की पूजा की जाती है और उनके लिए भोग में malpua बनाया जाता है। तो मैंने भी malpua बनाया हुआ है। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं कि मैंने किस तरीके से बनाया हुआ है। हेलो दोस्तों, मैं साधना और बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने चैनल Yummy pakao Yummy khao and vlog. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं malpua. तो यहाँ पे एक बड़ा सा कटोरी ले ली हूँ और इसमें मैं 100 ग्राम आटा डाल दी हूँ। आटा से ही मैं बनाऊँगी, आप चाहें तो मैदा भी यूज कर सकते हैं। इसमें मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दी हूँ और इसमें दूध डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका हमें एक अच्छा सा बैटर रेडी करना है, ना ही पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा बनाना है। आप चाहें तो इसे पानी से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसे दूध से बनाया है। तो इसमें वन एंड हाफ कटोरी, छोटे कटोरी से दूध लगा है। अब इसमें मैं थोड़ा सा बादाम को काट के डाल दी हूँ और थोड़ा सा किशमिश डाल दी हूँ। आप चाहें तो कोई और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या बिना ड्राई फ्रूट्स के भी आप बना सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए बैटर हमारा ऐसे ही बनना चाहिए, इससे ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तब चलिए इसके लिए हम चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक गिलास, बड़े गिलास से डाल दी हूँ पानी। गैस पे एक बड़ा सा पतीला रख के और इसमें मैंने डाला है डेढ़ कटोरी चीनी, 150 ग्राम के लगभग पड़ेगा ये चीनी। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे चीनी को। और इसमें भी मैंने इलायची को क्रश करके डाल दिया है, 2-3 इलायची को। अब यहाँ पे मैं फूड कलर डाल रही हूँ, ऑरेंज कलर। आप चाहें तो केसर भी डाल सकते हैं या बिना फूड कलर के भी बना सकते हैं, लेकिन इससे इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। तो इसको मैंने अच्छे से उबाल लिया है। इस, इसे हमें बस चिपचिपी सी चाशनी चाहिए, तार नहीं बनाना है। जैसे हम गुलाब जामुन के लिए बनाते हैं बस वैसे ही हमें इसकी चाशनी रेडी कर लेना है। दोनों हाथों के बीच में मैं चेक कर रही हूँ तो ये देखिए चिपचिपा सा लग रहा है। तो ये चाशनी बिल्कुल रेडी है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और चाशनी को साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए बैटर रेडी हो चुका है। तो बड़ा सा एक करछल ले लेंगे जिसमें अच्छे से आ सके बैटर। तो मैं यहाँ पे तेल को गर्म कर ली हूँ और इसमें बैटर को बीच में डाल दूँगी। तेल को मीडियम साइज़ पे गर्म करने के बाद गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से नीचे से पक जाएगा और अपने आप ये पैन को छोड़ देगा। तब इसे हम पलटेंगे। आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं, घी में भी तल सकते हैं। अब इसको हम पलट देते हैं। ये बहुत अच्छे से फूल भी रहा है। तो यहाँ पे स्लो टू मीडियम आंच पे ही इसे हम पकाएंगे। अब दोनों तरफ से इसे हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ और इसी प्रोसेस से और भी मालपुए को तल लेंगे हम।
तो देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया हुआ है ना। तो यहाँ पे चाशनी हल्की सी गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और मैंने malpua को तल लिया है पाँच से छः। अब इसमें चाशनी में मैंने इसको डाल दिया है एक एक करके। अब इसे चाशनी में मैं पाँच से आठ मिनट के लिए रखूँगी, उसके बाद निकाल लूँगी। और दोनों तरफ से हम इसे पलट लेंगे। तो देखिए मैंने इसे आठ मिनट के बाद निकाल लिया है, ज़्यादा देर नहीं रखेंगे और निकाल के अलग प्लेट में रख लेंगे। तो इस तरीके से मैंने malpua बनाया हुआ है, तो आप लोग भी बनाइए और माता रानी का भोग लगाइए। और आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय माता दी।